आज के क्लास में हम लोग झारखंड के प्रमुख किले के बारे में पढ़ेंगे और ये हमारा दूसरा दिन है, ठीक है। आ, इसका एक फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप लोग को अच्छा लगे तो आप उसे देख सकते हो, ठीक है। तो आज का पहला किला हमारा कौन सा हो जाएगा? पहला किला हो जाएगा पंचकोट का किला, ठीक है, पंचकोट का किला। तो पंचकोट का किला कहाँ है? तो धनबाद में है, सॉरी धन धनबाद में है, ठीक है। ये कौन सा पहाड़ी पे है? तो पंचेत पहाड़ी पे है, ठीक है, पंचेत पहाड़ पे है, ठीक है। ये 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 किला किस का निर्माण किसने करवाया था? तो गौवंशी शासक द्वारा करवाया गया था, ठीक है, गौवंशी शासक द्वारा किया गया करवाया गया था। कौन सा गौवंशी शासक? उसके राजा का नाम क्या था? तो गौमुखी नाम था, ठीक है, गौमुखी नाम था, ठीक है। आ, इसका आ, निर्माण कब हुआ था? तो 1600 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और इसका नाम पंचकोट क्यों पड़ा है? तो इसमें क्या है, इसमें ना पांच दीवार दीवार से आ, ये किला घिरा हुआ है, पांच दीवार से ये किला घिरा हुआ है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया? पंचकोट पड़ गया, ठीक है। तो अगला किला, आज का दूसरा किला कौन सा हमारा? झरिया, झरियागढ़ महल, ठीक है। ये कहाँ पे है? तो झरियागढ़ कहाँ है? सबको पता है झरिया कहाँ है, तो ये धनबाद में है, ठीक है। ये इसे कौन बनवाया था? तो झरिया के राजाओं ने बनवाया था, ठीक है, झरिया के राजाओं ने बनाया था, ठीक है। और ये पहले इनकी आ, रा, आ, क्या कहते हैं, राजधानी यही झरियागढ़ महल ही था, लेकिन बाद में इसे कहाँ कर दिया गया था? कतरासगढ़ कर दिया था गया था, कतरासगढ़ कर दिया गया था, ठीक है, कतरासगढ़ कर दिया गया था। और यहाँ पे क्या हुआ था? एक किला बनाया गया था जिसे कतरासगढ़ का किला कहते थे, ठीक है। आ, ये ये कौन का, ये कतरासगढ़ भी कहाँ था? तो धनबाद में ही था, ठीक है, धनबाद में ही था। और कौन सा आ, क्या कहते कौन सा जी, जी प्रखंड और जिला में कौन सा प्रखंड में था? तो बाघमारा प्रखंड में था, ठीक है, बाघमारा प्रखंड में था। किस नदी के किनारे था ये कतरासगढ़ का किला? तो कतरनी नदी के किनारे था, ठीक है। तो आज का नेक्स्ट किला कौन सा हो जाएगा? रातू का किला, रातू का किला। तो रातू का किला कहाँ है? तो रातू में है, जो कि रातू कहाँ पे है? रांची में है, ठीक है, जो रांची में है। जो अभी ये रातू का किला का निर्माण कब करवाया गया था? तो 1870 में करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया गया था? तो नागवंशी राजा थे, उसका नाम क्या था? राजा उदयनाथ सहदेव, ठीक है, उदयनाथ सहदेव, ठीक है। हाँ, और इस कंपनी का जो ये किला बनाने को का ठेकेदारी किसे मिला था? तो अंग्रेज अंग्रेज की कंपनी को मिला था, अंग्रेजी कंपनी को मिला था, ठीक है, अंग्रेजी कंपनी को मिला था, अंग्रेज कंपनी को मिला था, ठीक है। तो आज का नेक्स्ट किला फिर कौन सा हो जाएगा? तालमी का किला, तालमी का किला। तालमी का किला कहाँ है? तो खूंटी में है। तालमी का किला कहाँ? खूंटी में है। इसका निर्माण कब हुआ था? तालमी का किला 1737 में हुआ था। किसके द्वारा हुआ था? तो अकबर के द्वारा किया गया था। ये मुगल अकबर नहीं था, ये क्या था? नागवंशी ठाकुर था, ठीक है, नागवंशी ठाकुर था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट किला क्या हो जाता है? नवरत्नागढ़। ये इंपॉर्टेंट है, नवरत्नागढ़ महल बोल दो या तो किला बोल दो इसको, और क्या कहते हैं? दोईसा का किला, ठीक है, दोईसा का किला भी कहते हैं। ये कहाँ पे है? गुमला में है, ठीक है। ये इसका निर्माण कब कब हुआ था? तो सॉरी 1585 में हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? तो राजा दुर्जन साल द्वारा करवाया गया था, ठीक है। ये पहले क्या था? ये पहले पांच मन, पांच मंजिला ये भवन था, लेकिन अभी ये कितना मंजिला बचा है? तो अभी ये तीन मंजिला बचा है और हर मंजिले पे नौ नौ कमरे थे, ठीक है, नौ नौ कमरे थे, ठीक है। इसमें जो ईंट यूज हुआ है वो कौन सा ईंट यूज हुआ है? तो लाहौरी, लाहौरी ईंट यूज हुआ है, ठीक है। इसके अंदर नवरत्नागढ़ महल के अंदर ही कुछ क्या कहते हैं मंदिर है, कुछ मंदिर भी बनाया गया है, जैसे कि शिव मंदिर, और कौन सा मंदिर है? मंदिर है कपिलनाथ मंदिर, ठीक है। इसे इसे क्या कहा जाता है? इसे झारखंड की हम्पी भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? झारखंड का हम्पी भी कहा जाता है, ठीक है।
ठीक है, तो अब अगला किला, अगला किला कौन सा हमारा? पालकोट का किला, ठीक है। कौन सा है? पालकोट का किला, पालकोट का किला। तो पालकोट का किला भी कह सकते हो और इसको राजमहल भी कह सकते हो, ठीक है। पालकोट का राजमहल या तो किला कुछ भी। ये कहाँ पे है? पालकोट का किला कहाँ है? तो ये भी गुमला में है, ठीक है। इसे बनाया कौन था? तो इसे बनाया था नागवंशी शासक यदुनाथ शाह ने, जब ये यदुनाथ शाह ने अपनी राजधानी पालकोट बनाई थी तब, ठीक है। ये कहाँ पे, पे है? तो ये एन एच तेईस पे है, गुमला सिमडेगा मार्ग पे, ठीक है। गुमला सिमडेगा मार्ग पे है पालकोट का किला, ठीक है। तो अगला किला फिर हमारा आ जाएगा नाग फेनी का किला या तो राजमहल, ठीक है। तो आ, इसका जो बनाने का समय बताया जाता है वो कब होता है? 1704 में, ठीक है। और ये अभी पूरा लगभग टूट गया है, बट इसमें एक पत्थर है जिसपे एक राजा, एक राजा उनकी सात रानियाँ, उनकी सात रानियाँ और आ, उसके साथ एक कुत्ते का, एक कुत्ते का चित्र मिला है, ठीक है। एक पत्थर पे एक रानियाँ, एक राजा, सात रानियाँ और एक कुत्ते का चित्र मिला है, ठीक है। कहाँ पे? नागफेनी राजमहल में, ठीक है। आज फिर नेक्स्ट आज का किला कौन सा हो जाएगा हमारा? तो जैतगढ़ का किला, ठीक है। जैतगढ़ का किला ये कहाँ पे है? तो ये पश्चिमी सिंहभूम में है, पश्चिमी सिंहभूम में है, ठीक है। ये किस नदी के किनारे है? तो बैतरणी नदी के किनारे है। किस नदी के किनारे है? बैतरणी नदी के किनारे में है। इसका निर्माण किसने करवाया था? तो परहोट नरेश अर्जुन सिंह ने करवाया था, ठीक है। अर्जुन सिंह ने करवाया था, ठीक है। नेक्स्ट किला हमारा क्या हो जाएगा? तेलियागढ़ किला, ठीक है। तेलियागढ़ किला ये कहाँ पे है? तो ये राजमहल, ये भी इम्पोर्टेंट किला है, ठीक है। तेलियागढ़ का किला इम्पोर्टेंट है, पहाड़ी पे है, ठीक है, जो कि कहाँ पे है? साहेबगंज में है, ठीक है, तेलियागढ़ किला कहाँ है? राजमहल पहाड़ी पे, जो कि साहेबगंज है। इसे और क्या किस नाम से जाना जाता है? तो बंगाल का बंगाल का प्रवेश द्वार प्रवेश द्वार, ठीक है, इसे गेटवे ऑफ या तो गेटवे ऑफ बंगाल भी कहा जाता है, ठीक है। ये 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 तेलियागढ़ किला कब बना था? तो मुगल काल में बना था, ठीक है, मुगल काल में बना था। एक तेली राजा ने बनाया था, ते, तेली राजा ने बनाया था, जो शाहजहां के समकालीन था, शाहजहां के समकालीन था। और ये शाहजहां के कारण इसने अपना धर्म परिवर्तन करके इस्लाम बन गया था। किसने बना था? कौन बना था? तो तेलिया राजा, जो तेलिया तेलियागढ़ का किला बनाया था, ठीक है, वो क्या हो गया था? इस्लाम धर्म अपना लिया था, ठीक है। आ, इस किला किले का ना बहुत जगह क्या कहते हैं उसको आप आ, वर्णन भी है। बहुत सारे जो आए थे ना यात्रा यात्रा करने के लिए, उसमें वर्णन भी है। तो इसका वर्णन कहाँ कहाँ में मिलता है? तो चीन की चीन यात्री एक था, कौन था चीन यात्री? हेन सांग। हेनसांग में भी, हेनसांग जो चीन यात्री था, आ, उस उसके भी यात्रा वृत्तांत में इन इसका उल्लेख है, ठीक है। उसके बाद एक ईरानी यात्री था, ईरानी यात्री था, ईरानी यात्री का नाम क्या था? अब्दुल अब्दुल लतीफ़, ठीक है। इसके भी यात्रा वृत्तांत में इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है। और आईने अकबरी में भी इसका उल्लेख है, आईने अकबरी में भी इसका उल्लेख है। और किसमें उल्लेख है इसका? जहांगीर नामा में भी इसका उल्लेख है, ठीक है, जहांगीर नामा में भी इसका उल्लेख है, ठीक है। तो लगभग हमारा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट सारे किला आ, हो गया है। तो एक बार इसको हम आ, क्या कहते हैं उसको दे, आ, देख लेते हैं आ, कि सब एक जगह कर लेते हैं कि कौन किला किस जिले में है। तो पहले हमारा सबसे ज़्यादा किला कहाँ है? पलामू में है। तो पलामू में कौन कौन की किला है? तो पहले विश्रामपुर का किला आ जाएगा, विश्रामपुर किला आ जाएगा, ठीक ना। दूसरा किला कौन हो जाएगा यहाँ पलामू में? तो रोहिलों का किला हो जाएगा, ठीक है, रोहिलों का किला हो जाएगा। ये सब का पूरा डिटेल मैंने पहले बता चुका हूँ, ठीक है, कि कौन किसने बनाया था, कब बना था, कौन सा शैली में बना हुआ है, ठीक है। थर्ड हो जाएगा चैनपुर का किला। और फोर्थ कौन सा किला हो जाएगा? सहारपुर, शाहपुर किला, ठीक है। तो पलामू में कितना इंपॉर्टेंट किले हैं? तो चार इंपॉर्टेंट किले हैं, ठीक है। कौन कौन? तो पहला विश्रामपुर किला, दूसरा रोहिला किला, तीसरा चैनपुर किला, चौथा शाहपुर किला, ठीक है। अब आ जाता है दूसरा में लातेहार, लातेहार। लातेहार में इंपॉर्टेंट किला कौन कौन है? तो पलामू किला है, पलामू किला है, ठीक है। और कौन किला है? नारायणपुर का किला, है ना, नारायणपुर किला, ठीक है। उसके बाद कौन सा आ जाएगा? गुमला। गुमला में भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट किले हैं। कौन कौन हो जाएगा? दोईसा का किला पहला हो जाएगा, दोईसा का किला जिसको और किस नाम से जाना जाता है? नव नव रतनगढ़ महल के नाम से भी जाना जाता है, है ना। उसके बाद क्या हो जाएगा? पालकोट का किला, पालकोट राजमहल भी बोल सकते हो, महल राजमहल। उसके बाद नागफेनी का राजमहल, नागफेनी का राजमहल, ठीक ना। उसके बाद कहाँ पे आ जाए जाओ आप? पश्चिमी सिंहभूम में आ जाओ, ठीक है, पश्चिमी सिंहभूम में, पश्चिमी सिंहभूम में, ठीक है। पश्चिमी सिंहभूम में कौन कौन किला है? तो जैतगढ़, सॉरी हाँ जैतगढ़ का किला है। फिर और कौन सा किला है? तो परहोट का किला है, परहाट का किला है, ठीक है। उसके बाद जिसको और किस नाम से जाना जाता है? तो जगन्नाथ किला भी कहा जाता है, ठीक है, जगन्नाथ किला भी कहा जाता है। उसके बाद कौन सा है? चक्रधरपुर किला है, चक्रधरपुर किला है, ठीक ना। और कौन सा किला है? किसानगढ़ का किला है, ठीक ना। और आपको लग रहा है कि जहाँ पे जो किला छूटा हुआ है आप उसे कमेंट कर सकते हो, ठीक है। अब और क्या बच गया हमारा? हजारीबाग। हजारीबाग, हजारीबाग में कौन किला है? तो पद्मा का किला है। और दूसरा कौन किला है? तो बादाम का किला है, बादाम का किला है, ठीक है। खूंटी में कौन किला है? तो यहाँ पे एक ही किला पड़े थे कि कौन सा? तिलमी का किला, ठीक ना। उसके बाद रामगढ़ में तो सबको पता है रामगढ़ का किला है, ठीक है। धनबाद में भी किला था दो, धनबाद में कौन सा किला था याद करो आप लोग। धनबाद में कौन कौन किला था? तो एक पंचकोट का किला और दूसरा कौन किला था? झरियागढ़ का किला, झरियागढ़ महल या तो किला भी बोल सकते हो, ठीक है। और आखिरी में देख लेते हैं और कहाँ, साहेबगंज में। साहेबगंज में कौन सा किला है?
साहेबगंज में कौन सा किला है? तो तेलिया गढ़ किला है, ठीक ना। तो लगभग हो ही गया है, और अगर कुछ छूटा होगा तो आप लोग बता देना कमेंट में, आप लोग कमेंट कर देना जो किला छूटा होगा तो ठीक है। तो रांची में एक और किला देख लेते हैं। रांची में कौन है? रातू किला, है ना, ठीक है फिर।